किशना स्ट्रेंट आज की जो वीडियो है वह आपकी रोमन काउंटिंग में 100,000 या फिर उससे भी बड़ी जो संख्या लिखे आती है वो किस तरह से लिखे आती है तो में आपको याद रखना है किसा टरा से तैन तक किस तरह से लिखा जयता है फिर 30 के लिए 40 के लिए 50 के लिए 60 सेवन förstaunge इस्टेस इन हन्ड़िट उसके बाद में वापिस थाइवंड्रेट फिर 1,000 फिर श्याट में बहरेके अगर स्टेसлять हम आपका तर्टीन जिस तरह से मैंने बताया था कि 10 के लिए आपका X लगता है तो 20 के लिए double X लगता तो 30 के लिए triple X 40 में आपका change होता है LX लगता है XL लगता है then 50 में आपका L लगता है then 60 में आपका LX लगता है दिन 70 में मतलब आपको याद रखना है ल है तो एल में से X कम करा मतलब 10 कम किये तो 40 हो जाएगा और यदि उसके आगे-ागे लिखते जाहेंगे हम तो L और X करा तो आपका 60 हो जाएगा डबल X कर दिया आपका 80 हो जाएगा उसके बाद में 100 के लिए आपका C लगता है तो 90 के लिए C माइनस 10 तो आपका आजाएगा पहले X फिर C आजाएगा नेक्स्ट टू हंडड़ेट सेम चलता है डबल C देन 300 में ट्रिपल सी और 400 में आपका क्यूंकि 500 में आपका D लगता है तो D से 10 कम तो पहले C और फिर D उसके बाद में आपका 600 वैसे ही D और C लिखा जाएगा देन 700 में D डबल C लग जाएगा देन 800 में आपका C ट्रिपल स लग जाएगा देन आपका 1000 के लिए M लगता है तो 900 के लिए आपका C और M लग जाएगा मतलब C से 100 कम अगर आपको लिखना है 50 L लगता है then 100 C लगता है then 500 D लगता है then 1000 के लिए M अगर आपको लिखना है 2345 तो 1000 के लिए double M then 300 के लिए triple C then 45 के लिए आपका लग जाएगा XL और V इस तरह से आपके complete Roman counting हो जाएगी अगर आपको 1 to 100 तक counting लिखनी है तो आप इस तरह से यह चार्ट बना रखा है इस तरह से आप इस चार्ट के according आप इसको 1 to 100 तक बच्चों को learn करा सकते हैं उनकी copy में उनको लिखने में help कर सकते हैं हैँ इसके उपर में अपको दे रखा कि 1 के लिए आपका one लगता है फाइप के लिए अपका अपकर वी लगता यह link TC ऐल 100 के लिए 6 ताउजन की लिए एंचमें इसमें 500 का नहीं लिया आप देख लेनाOKए आपको वीडियो पसंदा आ किजिए, शेयर किजिए, सब्सक्राब किजिए. Thank you.